वेलकम टू फ्री लर्न उनिवर्सिटी आज किस वीडियो में बात करेंगे BEGC 104 के प्रिवेसर के कोसें लिपर के बारे में यह जुन 2022 टमने एक्जामेशन का कोसें पेपर है कोर्स कोड है BEGC 104 और कोर्स निम है ब्रिटिस पोईट्री और रामा शे क्रिडि का सब्जेक्ट है यानि इसके एक्जाम आपके 100 मार्क्स के होंगे और 3 घंटे का समय जाएगा अगर स्लेबस पढ़ने से डालते हैं तो यह BEGC प्रोग्राम का कोर्ट कोर्सिस का सब्जेक्ट है और यह समेस्टर 2 का सब्जेक्ट है इसके दर्गत को चार ब्लोग आपको पढ़ने हैं और इनी से कोसंस आते हैं ब्लोग 1 है चौसर एनिस्पेंसर ब्लोग 2 है सेक्सपियर एंड जॉन्य ब्लोग 3 है मारलो, दॉक्टर फॉस्टस और लास्ट है ब्लोग 4, सेक्सपियर, मैक्वेट यहीं चारो ब्लोग को आपको यहां से देखना है इनी से प्रस्ट आएंगे इंस्ट्रेक्शन ने दिया गया है कि इसमें कुल तीन सेक्सें है सेक्सें A, सेक्सें B, सेक्सें C और सारा सेक्सें कंपल सरी है आगे सेक्सें में सारा गाइड दियावा है section A में है explain with reference to the context any four of the following in about 150 words each अगर इसके बारे में बताएंगे ल तो काफी वीडियो लंबा हो सेगा आप यहां से इसका screen सौट लिए सकते हैं किनि चार का जवाब देने आपको चार है और परतिक से आपको पास नमर मिलेंगे और word limit 150 words इच है इसके बाद है section B section B में कहा गया है write short notes on any two of the following in about 200 words each इसमें आपको short notes लिखना है और word limit 200 words है परतिक से आपको 10 नमर मिलेंगे बिस नमर का यह है section B question number 7 है character of Lady Macduff question number 8 है pride and arrogance in Dr. Faustus question number 9 है metaphysical poetry और last है section B का question question number 10 the wife as an interpreter तो यही है section B इसमें सबसे आसान आपके लिए बनाना होता है section C और section B section E को आप बाद में बनाएए क्योंकि उसमें थोड़ा सा आपको मेहनत करना पड़ता है वहाँ पर presence of mind आपको exam hall में लगाने पड़ेंगे क्योंकि वहाँ पर आपको उसके देख करके reference के हिसाब से जवाब देना होता है और इसके बारे में आपको पहले से पाता होता है जो भी आपके पास section B में का गिया है या फिर section C में है और सबसे जाद़ जो portion होता है वह section C सी होता है वह start number का होता है और हो सकता है कई बार examination में जो question होता है वो repeat होता है तो आपको previous दर के question paper भी देख लेने चाहिए आपको basis program का लगभग सारी subject का question paper इस channel पे मिल चाहिएगा आप playlist section या description चीकर सकते है section C में कहा गया है किनी तीन प्रशनों के आपको जवाब देने है और word limit है 500, 26, 100 words each 20 नमर का प्रती question है साथ नमर मिलेंगे से आपको तीन question solve करने पे question number 11 है discuss the wife of Bath's prologue as an example of social criticism काफे interesting है यह पढ़ना चाहिए आपको और जो प्रोलोंग देसर्टर में यह आपको बार-बार आएगा जब आप literature paper पढ़ते हैं तो question number 12 है trace the decline in the character of Dr. Faustus question number 13 है discuss how Shakespeare was the voice of renaissance humanist in 16th century England और last question है question number 15 critically analyzed sonnet 55 section C में कुल 5 प्रशन देगे हैं इन में से किनी 3 को आपको बनाना है आप चाहें तो फिर से यहां से screenshot ले सकते हैं इगरू की समदित literature information updates के लिए आप हमारे telegram channel पर विज़्यान कर सकते हैं link आपको इस video को description मिल जाएगा thanks for watching